कैसे बनाया? मुझे भी ये रेसिपी चाहिए। हाँ फ्रेंड, जिसने भी इसे खाया उसने ही ये कहा। दरअसल फ्रेंड, मैंने दो रेसिपी को मिला के एक ही ये रेसिपी बनाया और अंत में ये इतना टेस्टी बने हैं ना कि मैं क्या बताऊँ। अगर आप लोग भी बनाना चाहते हैं तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए, आप लोग समझ जाएँगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने 250 ग्राम कद्दू लिया है, जिसे मैंने एकदम बारीक वाले कद्दूकस से मैंने इसे कद्दूकस कर लिया है और ये हमारा रेडी है। और साथ ही यहाँ पे मैंने एक बोल ले लिया है और उसमें मैं ले रही हूँ, तो ये आधा कप कॉर्नफ्लावर है, तो इसे मैंने ले लिया। और साथ ही यहाँ पे मैं लूँगी आधा कप पानी। तो यहाँ पे मैंने आधा कप पानी लिया है और आधा कप मैं इसमें डालूँगी दूध, लेकिन वो जब हम कुक करेंगे तब वो आगे आप जब देखेंगे आपको पता चल जाएगा। और फ्रेंड्स, मेजरमेंट के लिए आप किसी भी एक चीज़ का सेट कर लीजिए, कटोरी हो, ग्लास हो, कप हो, कोई भी चीज़ से आप मतलब उसी चीज़ से आप सारी चीज़ें मेजरमेंट करके लेंगे तो सही बनेगा। तो देखिए ये हमारा रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने एक डिब्बा ले लिया है जिसमें मैं घी लगा के रख लूँगी। ये पहले करके रखना है क्योंकि बाद में टाइम नहीं मिलेगा। चलेंगे। तो यहाँ पे देखिए कढ़ाई में मैं एक चम्मच घी ले रही हूँ और अब मैं इसमें डाल दूँगी हमारे जो कद्दू मैंने कद्दूकस करके रखे थे, ये मैं डाल दिया है। अब इसे जो है घी में अच्छे से भून लेंगे। और फ्रेंड्स, इस रेसिपी को हम बनाएंगे एकदम लो फ्लेम पे, मतलब एकदम धीमी आंच पे हम बनाएंगे। और फ्रेंड्स, इस रेसिपी को जब बनाइएगा तो साइड में गाना चला लीजिएगा, क्योंकि इसमें टाइम भी लगता है, थोड़ी मेहनत भी लगता है। गाना सुनते सुनते बनाएंगे तो पता नहीं चलेगा। तो देखिए इसे अच्छे से जो हम भूनेंगे और ऐसे नीचे लग ना जाए ये भी ध्यान रखना है। तो ऐसे अच्छे से इसे हमें भून लेना है। तो देखिए ये हमारा कद्दू जो है ये भून चुका है। तो अब मैं इसमें डालूँगी एक कप चीनी, यानी कि जितना हमने कॉर्नफ्लावर लिया था ये उससे थोड़ा ज़्यादा है। और फ्रेंड्स, मीठा आप जिस हिसाब से खाते हो आप उस हिसाब से डालिएगा, कम ज़्यादा वो तो घर में बनाने का मतलब ही यही होता है कि हम अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने चीनी डाल दिया है और साथ ही यहाँ पे मैंने ले लिया है आधा कप दूध। तो ये दूध भी मैं इसमें डाल रही हूँ। और फिर मैं यहाँ पे कहना चाहती हूँ, जो आधा कप हमने पानी डाला था आप उसके बदले पूरा एक कप आप दूध भी डाल सकते हो, इससे और ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने दूध डाल दिया है। अब जब तक चीनी गलने तक इसे हम अच्छे से पकाएंगे। और इस रेसिपी को बनाते टाइम फ्रेंड्स हाथ एकदम रेस्ट नहीं देना है, पूरा टाइम इसको चलाते रहना है। तो देखिए हमारा चीनी जो है ये गल चुका है। अब मैं इसमें तीन चार इलायची के दाने, बस दाने को थोड़ा सा कूट लिया है, उसे मैंने डाल दिया है। और साथ ही यहाँ पे मैं डाल दूँगी हमारे जो कॉर्नफ्लावर का जो पानी हमने बना के रखे थे उसे डालूँगी। तो ये देखिए कॉर्नफ्लावर नीचे जाके जम जाता है, तो इसे डालने से पहले इसे अच्छे से फिर से घोल लेना है। फिर उसके बाद इस पानी को पूरा हम एक साथ डाल देंगे। और इसे डालने के बाद हाथों को एकदम भी बंद नहीं करना है, आ, मतलब वो एकदम चलाते रहना है, हाथों को एकदम रेस्ट नहीं देना है, ये इसे कंटिन्यूस चलाते ही रहना है इस तरह से।
और फ्रेंड्स, जब भी आप कद्दू ख़रीदे, आप कोशिश कीजिएगा एकदम पके हुए कद्दू और कलरफुल कद्दू ख़रीदेगा तो फिर आपको अलग से कोई आर्टिफिशियल कलर वगैरह डालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये रेसिपी और ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो देखिए ऐसे ही कंटिन्यू चलाते रहना है। ये बहुत हद तक देखिए गाढ़ा हो चुका है। तो देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है। अब इस टाइम पे मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच घी। घी हम बार बार डालेंगे लेकिन एक साथ नहीं डालेंगे, ऐसे ही एक चम्मच डालेंगे, फिर इसे अच्छे से हिलाएंगे। जब घी इसमें पूरा खींच लेगा फिर उसके बाद फिर हम घी डालेंगे। ऐसे ही प्रोसेस कंटिन्यू करते रहेंगे और ऐसे ही हम चलाते रहेंगे। और फ्रेंड्स, अगर मेरे वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई भी प्रश्न है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ थोड़ा सा अलग बनाऊँ, क्योंकि ये मैं सिर्फ आप लोगों के लिए ऐसा करती हूँ ऐसा भी नहीं है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि घर पे भी मैं अगर कुछ बना रही हूँ तो वो थोड़ा सा डिफरेंट बने, थोड़ा सा अलग बने, हमेशा ऐसा ही कोशिश करती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये लास्ट में यहाँ पे एक और चम्मच मैं घी डाल रही हूँ और डाल के इसे अच्छे से ऐसे ही कंटिन्यू इसे चलाते रहना है। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फैमिली मेम्बर दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। सच में यकीन मानिए, एक बार आप लोग इसे बनाइए, आप लोगों को पता चल जाएगा ये खाने में बहुत टेस्टी है। और देखिए इसी के साथ हमारा जो हलवा है ये रेडी हो चुका है। देखिए कढ़ाई में ये लग नहीं रहा है, ये अब जम जमने के लिए ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। ऐसे जब देखेंगे जेली टाइप का बन गया है कि हम जिसे इसे जिस तरफ भी डाल रहे हैं ये उसी तरफ जा रहा है, तो यानी कि ये रेडी हो चुका है। तो हम अब इसे और कुक नहीं करेंगे, इसे निकाल तो इसे डायरेक्ट हमने अब इस डिब्बे पे ले रही हूँ जिसमें हमने घी लगा के पहले से ही रख दिया था, इसीलिए हमने कहा बाद में ये टाइम नहीं मिलेगा क्योंकि बहुत जल्दी जमना शुरू हो जाता है। तो देखिए इसे मैंने ले लिया है। अब किसी भी फैचुला या चम्मच से इसे एक समान कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे मैंने घी वाला चम्मच ले लिया है और इसे इससे अच्छे से इसे स्मूथ कर देना है ऊपर से भी, ताकि दिखने में अच्छा लगे। और फ्रेंड्स, अगर आप इसे फ्रिज में रखेंगे तो 15-20 मिनट में ये जम जाएगा, और नहीं तो आप इसके बाहर भी रख सकते हैं। एक घंटे में नॉर्मल टेम्परेचर में ये अच्छे से जम जाता है। तो फिर मिलते हैं एक घंटा बाद। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी एक घंटा पूरा नहीं हुआ और हमारा हलवा जो है ये कितने अच्छे से जम गया है। तो चलिए इसे कट कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, जब आप लोग बनाएंगे तो कटिंग आप अपने हिसाब से कीजिएगा, ऐसा नहीं है कि ऐसा ही कट करना है। तो मैं अपने हिसाब से मैं इसे पहले कट कर रही हूँ। तो पहले इसे मैं कट कर लूँगी, फिर उसके बाद इसे डीमोल्ड करूँगी। फ्रेंड्स, मैं आपको बता नहीं सकती ये इतना अच्छा, इतना टेस्टी और इतना बने हैं, इसे देखने से ही पता चलता है। तो देखा फ्रेंड्स, कितने अच्छे मज़ेदार से बन गए हैं और इसे खाने में इतना टेस्टी है किसी को पता ही नहीं चलेगा। जब ये खाएंगे ना, ऐसा लगेगा कि आप नारियल का कुछ रेसिपी आप खा रहे हो। और मैं आपको तोड़ के भी इसे दिखाती हूँ, ये बिल्कुल एकदम बर्फ़ी की तरह जो है ये जम गया है। देखिए, तो I hope आज का रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। कोई भी प्रश्न है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा नया नया रेसिपी देखने के लिए।